Little Rex Gaming. तो बंटाई लोग कैसे हो? Welcome once again to Little Rex Gaming. तो गाइस अभी अभी थोड़ी देर पहले मुझे पता चला है कि finally finally guys BlueStacks 5 BGMI को सपोर्ट कर रहा है और हम BGMI को यानी कि battlegrounds mobile india को BlueStacks 5 पर इंस्टॉल करके खेल सकते हैं। और जैसे ही मुझे ये न्यूज़ मिली है, मैंने सोचा कि जल्द से जल्द आप लोगों के लिए एक वीडियो बनाऊं और आप लोगों को डिटेल्स में बताऊं कि किस तरीके से आप BlueStacks 5 में BGMI को इंस्टॉल करके Emulator पर पहली बार battlegrounds mobile india खेल सकते हो। तो गाइस अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो क्या करना है, एक लाइक करना है और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करना है। और अगर ऐसे interesting content, tips, tricks, latest news, updates, mobile games के वॉकथ्रूज, PC गेम्स के वॉकथ्रूज और बकचोदी वाली लाइव स्ट्रीम आपको आगे भी देखते रहना है तो क्या करना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो चलो ज्यादा वक्त बर्बाद नहीं करते, सीधे चलता है पॉइंट पर। तो गाइस जैसे कि आपको दिख रहा है, मैंने BlueStacks डॉट कॉम खोल रखा है और आपको क्या करना है, आपको सिंपली download BlueStacks 5 करना है। ओके, तो डाउनलोड करते हैं। और एक चीज, अगर आपने पहले डाउनलोड किया हुआ है तो आप चेक कर लेना कि अपडेटेड है कि नहीं। अगर नहीं है तो आप भी ऐसे डाउनलोड करके अपडेट कर लेना। मेरा है ऑलरेडी, बट मैं अपडेट करूंगा तो आपको दिखा लेता हूं। तो अब सिंपली इधर अगर आपका अपडेट नहीं है, नया इंस्टॉल है तो इंस्टॉलेशन का आएगा, अदरवाइज अपडेट आएगा, अपडेट कर दो। और अगर इंस्टॉलेशन आता है, ध्यान रखना कि अपने सी ड्राइव पर ही करना है इसको, और बाकी अपने एंटीवायरस को बंद रखना, क्योंकि कई बार होता है ना BlueStacks 5 मतलब इंस्टॉल करते वक्त एंटीवायरसेस दिक्कत करती हैं। ओके, तो जैसा कि आपको दिख रहा है थ्री नाइन्टी फाइव एम बी का हमारा डाउनलोड हो रहा है। तो गाइस फाइनली हमारा BlueStacks 5 का अपडेट डाउनलोड हो चुका है, अब इंस्टॉल हो रहा है। तो गाइस फाइनली हमारा BlueStacks 5 अपडेट इंस्टॉल हो चुका है अब, और अब ये स्टार्ट हो रहा है। और गाइस ये इंस्टॉल होने में थोड़ा ज़्यादा ही टाइम लगाता है, तो घबराने की कोई बात नहीं है, आप जस्ट थोड़ा सा वेट करना। अब, अब हमारा BlueStacks 5 इंस्टॉल हो गया। अब हमें PUBG download करना पड़ेगा, लेकिन उससे पहले चूंकि अभी PUBG यानी कि battlegrounds mobile india भी हमें डाउनलोड करना पड़ेगा, लेकिन चूंकि अभी battlegrounds mobile india early access में है तो आपको सबसे पहले अपने ईमेल को battlegrounds mobile india के बीटा के लिए रजिस्टर करवाना पड़ेगा। उसके लिए सबसे पहले तो एक विंडो में जाओ और अपने जिस जीमेल अकाउंट से आप करना चाहते हो उस पर लॉगिन कर लो, और उसके बाद आप battlegrounds mobile india का ये होम पेज खोलो, और अगर मोबाइल से कर रहे हो तो भी कर सकते हो, और इसके बाद अर्ली एक्सेस पे क्लिक करो तो ये गूगल प्ले का ये खुल जाएगा पेज। और अगर इधर आपने लॉगिन अभी तक नहीं किया है तो इधर से लॉगिन कर लो। ओके, और अभी चूंकि मैंने ज्वाइन किया हुआ है इस बीटा को तो मुझे ये लीव द प्रोग्राम का आ रहा है। अगर आपने ऑलरेडी नहीं किया है तो आपके यहाँ बिकम ए बीटा टेस्टर का ऑप्शन आएगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है, फिर वो हो जाएगा। अगर वो क्लिक करने के बाद एरर आता है तो सिंपली आप पेज को रिफ्रेश मारना, दो तीन चार बार हो जाएगा। तो चलो ये तो हो गया। अब सीधा चलेंगे हम BlueStacks पर। BlueStacks में आने के बाद आपको क्या करना है, आपको सिंपली प्ले स्टोर पे जाना है गाइस, और प्ले स्टोर में जिस ईमेल से आपने BGMI के बीटा टेस्टिंग के लिए रजिस्टर करवाया है उससे लॉगिन कर देना है आपको। आप प्ले स्टोर में यहाँ से साइन इन का ऑप्शन आता है, यहाँ से भी कर सकते हो, या फिर आप सेटिंग्स में जाके और अकाउंट्स में जाके यहाँ से ऐड अकाउंट करके गूगल के अकाउंट को ऐड कर सकते हो। ओके, इस तरीके से।
और यहाँ से आपको ऐड करके लॉगिन कर लेना है। उसके बाद आपको गूगल प्ले स्टोर खोलना है। मेरा ऑलरेडी किया हुआ है लॉगिन, तो इसलिए मेरा किया हुआ आ रहा है। अब आपको सिंपली एक बार गूगल प्ले स्टोर में जब आपके उस ईमेल से लॉगिन हो जाता है जिससे आपने बीटा टेस्टिंग के लिए रजिस्टर करवाया है, आपको सिंपली सर्च मारना है Battlegrounds Mobile India. चलो मारते हैं। और ध्यान देना गाइस, कई बार होता है क्या, अगर आपने अभी अभी बीटा टेस्टिंग के लिए रजिस्टर करवाया है तो आपके प्ले स्टोर में आने के लिए शायद एक से दो घंटे तक का टाइम लग सकता है, तो थोड़ा वेट कर लेना और उसके बाद सिंपली क्लिक करके इंस्टॉल कर देना है और वेट करना है इसके इंस्टॉल होने का। तो चलो मिलते हैं इंस्टॉलेशन के बाद। तो चलो गाइस, फाइनली हमारा Battlegrounds India इंस्टॉल हो चुका है BlueStacks 5 पर। अब आप एक बार चेक कर लो कि आपके सेटिंग्स क्या है। अगर आपने सेटिंग्स इधर उधर छेड़खानी किए हैं तो क्या करो, सिंपली रीसेट कर दो। ओके, सिंपली आप रीसेट कर दो, पहले जो था वही कर दो। अदरवाइज आप इधर देख लो सीपीयू एलोकेशंस ये रहने दो, डिफॉल्ट आपका जितना है उससे ज़्यादा। फ्रेम रेट, फ्रेम रेट में आप इधर क्या करो, एनेबल हाई फ्रेम रेट को ऑन कर दो। ओके, और इसको खींच के आ, आप 120 ही कर दो। चलो अब आप सेव कर दो। अभी आप डिस्प्ले पे आ जाओ। डिस्प्ले पे आपको क्या करना है, डिस्प्ले पे आप फुल एचडी रख सकते हो अगर आपकी स्क्रीन फुल एचडी है, या फिर अगर आपकी स्क्रीन एचडी है तो एचडी रख सकते हो। हालांकि BlueStacks five one six zero zero X nine hundred को रिकमेंड करता है, तो अगर आपका लैग करता है तो आप इसको भी सिलेक्ट कर सकते हो। और अगर आपका बिल्कुल ही लो एंड PC है तो आप ये nine sixty into five forty use कर सकते हो, लेकिन फिर काफ़ी घटिया पिक्चर क्वालिटी आएगा। और DPI आपके हिसाब से जैसा आपको पसंद है आप रख लेना, इससे थोड़ा ज़्यादा क्लैरिटी आती है DPI high रखोगे तो। बाकी इधर करके आप सेव कर दो और सेव करके रीस्टार्ट कर दो एक बार। इसके बाद आप दोबारा सेटिंग्स में जाओ और फिर देखो ग्राफिक्स में क्या सिलेक्ट है। ग्राफिक्स में अगर आपका कॉम्पेटिबिलिटी सिलेक्ट है, ऐसे नॉर्मली परफॉर्मेंस रहता है, तो अगर आपका कॉम्पेटिबिलिटी है तो आप इसको परफॉर्मेंस कर दो और इधर बाकी कुछ छेड़खानी मत करो, बाकी जो है वो रहने दो, आप सेव कर दो और फिर से रिस्टार्ट करो। अभी आप फिर से सेटिंग्स में जाओ और सेटिंग्स में जाके डिवाइस सेटिंग्स में आओ। डिवाइस सेटिंग्स में आप इसको गैलेक्सी एस ट्वेंटी अल्ट्रा ही रहने देना, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, अगर नहीं है कुछ और है तो गैलेक्सी एस ट्वेंटी अल्ट्रा करके सेव कर देना और बाकी आपको कुछ भी छेड़खानी करने की जरूरत नहीं है। अब सीधे स्टार्ट करते हैं Battleground Mobile India को। ऐसा आता है तो अलाउ कर दो। अभी ऐसा जब आता है तब आप एच डी पैक करना, अदरवाइज keymapping इशू हो सकता है आपको। और अभी मिलते हैं डाउनलोड के बाद। तो चलो गाइस, फाइनली हमारा रिसोर्स डाउनलोड कंप्लीट हो चुका है। अब इसको हम ओके करके स्टार्ट करेंगे BGMI को दोबारा। अब जब ऐसा आता है आपको सिंपली एग्री करना है और एक बार स्टार्ट होने के बाद सिंपली आपको फेसबुक से लॉगिन करना है। और अगर आप ट्विटर से लॉगिन करना चाहते हो तो सबसे पहले आपको BlueStacks पर ट्विटर ऐप को इंस्टॉल करके उसमें लॉगिन करना पड़ेगा, फिर BGMI में आपको लॉगिन करना पड़ेगा। और हाँ गाइस, एक बात, अभी चूंकि Emulator पे ऑफिशियली सपोर्टेड नहीं है BGMI, तो मैं रिकमेंड करूंगा अपने ऑल्टरनेट आईडी या फिर किसी नए आईडी से आप लॉगिन करो, अपने मेन आईडी से मत करो ही फिलहाल के लिए, क्योंकि फिलहाल हम लोग देख लेते कि क्या सीन हो रहा है, उसके बाद हम लोग फिर बताएंगे डिटेल्स में। ओके, तो अभी अगर आपके पास कोई ऑल्टरनेट आईडी है उससे करो, या फिर एक नई आईडी बना के उससे करो। और हाँ, अगर आप फेसबुक में नई आईडी बनाते हो और उससे लॉगिन करते हो BGMI में, तो आपको एक से दो घंटे तक का वेट करना पड़ सकता है। तो चलो मिलते हैं लॉगिन करने के बाद।
तो चलो गाइस हमारा लॉगिन हो चुका है और अब ये होगा कंपाइलिंग रिसोर्सेज। और अब हम देखते हैं कि इसमें पहले वाली दिक्कत आ रही है कि नहीं। ओ भाई स्टार्ट हो गया, कंपाइलिंग रिसोर्सेज आया ही नहीं। ओ भाई मस्त यार। As you can see guys, BGMI start हो चुका है हमारा BlueStacks 5 पे पहली बार on emulator. Kudos to BlueStacks 5 team. ओ भाई तो इसको स्किप करते हैं क्योंकि आप लोगों ने ऑलरेडी एनिमेशन देख ही लिया है शायद। तो ये होने के बाद आपका खुल जाएगा ये वाला। ओके, अब इधर आप अपने इसको कर लो, अपने कस्टमाइज कर लो जैसे करते हो यार। आ, उसके बाद एक नाम दे देता हूँ मैं, कोई सा भी नाम दे दो। और हाँ, अपने मेन आईडी वाला नाम नहीं दो इधर, तो वो नहीं लेगा इधर। ओके, कोई सा भी ऑल्टरनेट नाम दे दो आप। तो चलो हो गया। तो चलो अब हमारा लोड हो रहा है पहली बार BGMI BlueStacks 5 पर, किसी भी Emulator पर फर्स्ट टाइम। अच्छा, जब भी आपका होता है तब ये ऑप्शन आपका आ जाएगा, Battlegrounds Mobile India is for user located in India only, do you reside in India? तो आपको कर देना है सिंपली यस। और your consent is required, हाँ ये आ गया डेटा ट्रांसफर के लिए आपसे पूछ रहा है। तो मैं तो रिकमेंड करूंगा कि अगर आप अभी Emulator में लॉगिन कर रहे हो तो अभी आप डेटा ट्रांसफर मत करो, क्योंकि इसको आप बाद में भी कर पाओगे 31 दिसंबर तक, और आगे आपकी मर्जी। तो मैं इसको अभी फिलहाल के लिए नो कर देता हूं। हाँ ये देखो लिख रहा है you can transfer your data layer, you can transfer your data later by going to the new app settings until 31 December 2021। तो however if you decide to do you still want to continue without data transfer, मैं इधर नो कर देता हूं। अभी welcome, we can help transfer your data from, ये बार बार पूछता रहेगा। तो, तो गाइज एक बार लॉगिन होने के बाद जब कभी भी आपको आगे चल के इन फ्यूचर अकाउंट ट्रांसफर करने का हो तो आपको सीधे इधर आना है सेटिंग्स में, बेसिक में, और इधर अकाउंट ट्रांसफर पर क्लिक करना है। आपके अकाउंट ट्रांसफर वाला ऑप्शन खुल जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो चलो गाइज फाइनली अब हम आपको दिखाएंगे कि keymapping वगैरह किस तरीके का है, कैसा है, आप खेल सकते हो कि नहीं। और हाँ गाइज, BlueStacks वाले अभी इस पर काम कर रहे हैं, तो अभी फिलहाल keymapping में कुछ इश्यूज हैं जो कि आगे चल के शॉर्ट आउट हो जाएंगे। ओके, तो थोड़ा सा वेट करना है आपको। तो फिलहाल मैं एक एंगल का सोलो मैच लगा के आपको बताता हूँ कि keymapping का क्या सीन है, सब कुछ काम कर रहा है कि नहीं, आप खेल पाओगे कि नहीं, और क्या काम कर रहा है क्या नहीं काम कर रहा है। तो चलो देखते हैं।
And does not represent real life.
तो चलो guys finally finally हमारा स्टार्ट हो चुका है BGMI first time on emulator BlueStacks 5 पर।
Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly.
और चलो एक बात आपको मैं बता देता हूँ, इधर F1 से लॉक अनलॉक होता है, तो आप कंट्रोल से आपको आदत होगा तो थोड़ी दिक्कत होगी, लेकिन F1 याद रखना तो आपको आदत बैठ जाएगी। और हाँ गाइस एक और बात, मैं ये वीडियो नहीं बनाता क्योंकि भाई मुझे कहीं भी इधर Emulator डिटेक्टर का ऑप्शन नहीं दिखा है, लेकिन इसलिए मैं बता रहा हूं क्योंकि भाई BlueStacks वालों ने ऑफिशियली अपने होम पेज पर बड़े-बड़े से लिख दिया है कि BlueStacks 5 is now officially supporting BGMI, क्योंकि भाई BlueStacks वालों ने अपने होम पेज पर बड़ा बड़ा करके लिख दिया, तो फिर कोई दिक्कत तो होनी नहीं चाहिए। लेकिन फिर भी मैं बोलूंगा अपने मेन आईडी से बिल्कुल भी लॉगिन मत करना, ऑल्टरनेट आईडी से ही करना। तो चलो अभी कहीं उतरते हैं।
आ, फिर आपको बताते हैं कि क्या हो रहा है नहीं हो रहा है। वैसे एम से मैप तो खुल रहा है, आ, जैसे कि अभी एफ नहीं काम कर रहा, मतलब एफ से जंप नहीं काम कर रहा है, तो एफ वन से अनलॉक करते हैं और जंप करवाते हैं। बाकी काम कर रहा है, माउस वगैरह काम कर रहा है, डायरेक्शन कीज काम कर रहे हैं। हाँ, पैराशूट पर भी एफ नहीं है, तो इस पर की मैपिंग पर BlueStacks वाले भी काम कर रहे हैं, तो हो सकता है कि ऐसे ही कुछ अपडेट आ जाए थोड़े देर में, तो आपको शायद ये दिक्कत ना हो। अगर हो तो दोबारा से अपडेट चेक कर लेना। तो चलो गाइस मैं फटाफट आपको बता देता हूँ कि क्या-क्या काम कर रहा है और क्या-क्या नहीं काम कर रहा है, ओके। और अभी ये वर्क इन प्रोग्रेस है, तो इतना समझ के चलो कि थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स आपको आएंगी। हाँ, तो एफ काम कर रहा है, एफ से पिकअप हो रहा है, ओके, जैसे देख सकते हो ये है ना, ओ माय गॉड, नहीं एफ से पिकअप नहीं हो रहा है, लेकिन चूंकि ऑटो पिकअप हो रहा है तो आपको दिक्कत नहीं होगी, ओके। एक काम करते हैं, चलो अभी एफ से पिकअप काम नहीं कर रहा है, तो इसको फिक्स करने के लिए आप अभी आप क्या करोगे मैं आपको बता देता हूँ। इधर आप जाओगे, इधर गेम कंट्रोल्स खोलोगे, नहीं सबसे पहले तो आप अपने इधर लेआउट को खोलोगे, ओके। लेआउट खोलने के बाद आप इधर गेम कंट्रोल्स खोलोगे, एडवांस एडिटर खोलोगे, और एडवांस एडिटर खोलने के बाद ये मैंने जी जहां लिखा हुआ है ना, आपको क्या करना है बता देता हूँ। आपको क्या करना है, पहले तो आपको यहाँ टैप स्पॉट के खींच के लाना है, और ये जो हाथ है ना इसके थोड़ा सा नीचे यहाँ रखना है, और इधर आपको एफ लिख देना है, ओके। बाहर क्लिक करना है, आपको सेव करना है, इसको बंद कर देना है। अभी इधर एग्जिट कर लेना है, अभी एफ वन दबाना है, एफ वन। चलो अभी दिखते हैं कि अभी पिकअप कर रहा है कि नहीं। ये देखो अभी एफ से पिकअप कर रहा है, तो चलो हमारा एफ तो फिक्स हो गया है फिलहाल के लिए। और बाकी ये लोग अपडेट लाएंगे यार बहुत जल्द। हाँ रिलोड काम कर रहा है गाइस, रिलोड काम कर रहा है, no issue. Pick and fire enable कर लेते हैं, पिक एंड फायर को एनेबल कर लेते हैं, इसको होल्ड कर देते हैं। अब देखते हैं पिक एंड फायर काम कर रहा है कि नहीं। तो गाइस देखो पिक एंड फायर काम कर रहा है, नो इशू। स्कोप काम कर रहा है, राइट क्लिक लेफ्ट क्लिक, और एफ तो हमने फिक्स कर लिया है गाइस। चलो अभी एक गाइस इसमें बहुत बड़ी दिक्कत है, अभी मैं ये फिक्स करने का ट्राई करता हूँ, आपको बताता हूँ कि ये कैसे फिक्स होगा, ओके। कि आप जब गाड़ी में चढ़ते हो और उसके बाद आप आगे दबाओ डायरेक्शन की तो भी ये पीछे ही भागता है। तो चलो इसको फटाफट करते हैं। उसके लिए सबसे पहले तो एफ वन दबाओ, सेटिंग्स में जाओ, व्हीकल में जाओ। व्हीकल में जाने के बाद ना इसको कस्टमाइज कर देते हैं, और उसके बाद हम की कंट्रोल्स खोलते हैं, game controls, advance editor, okay. Advance editor खोलने के बाद हम क्या करेंगे, इधर आ, सबसे पहले तो इधर से एक टैप स्पॉट खोलेंगे, और इधर डायरेक्शन, डायरेक्शन नहीं, अप नहीं, डब्लू मारेंगे, ओके। डब्लू मार दिया इधर। अभी इधर एक खोलेंगे, ये जो बिल्कुल एस एक और लाएंगे और बिल्कुल ये एस के ऊपर लाएंगे, ओके, एक एस के ऊपर, और फिर एस दे देंगे, ओके। चलो सही है। अभी क्या करेंगे हम, एक और खींचेंगे, इधर ला देंगे एकदम इसी पोजीशन पर। अब इधर दे देंगे ए और एक और खींचेंगे और बिल्कुल इसी पोजीशन पर ला देंगे और इधर देंगे डी। अभी इसको सेव कर देंगे। ओके गाइस, अभी हम आपको दिखाते हैं कि अभी क्या हो रहा है। इसको बंद कर देंगे, इसको एग्जिट कर देंगे सिंपली एफ वन। तो गाइस देखो अभी हमारा गाड़ी काम कर रहा है सब कुछ। ये बोर्ड भैया जी, बाकी अभी शिफ्ट काम नहीं कर रहा है, तो आप शिफ्ट भी चाहो तो सेट कर सकते हो कि अपने हिसाब से। और भी आपको बता देते हैं जिससे कि आपके खेलने लायक हो जाए फिलहाल के लिए, ओके फटाफट एफ वन से लॉक, तो अभी सही है। अच्छा हमारे डी से अभी भी फायर हो रहा है, कुछ तो इशू है, डी पड़ा है इस पर, तो डी हमारे इस पे ऊपर आ गया है, तो चलो इसको हटा देते हैं। भाई क्यों, आखिर क्यों? अभी ये डाउन को इधर से हटा देंगे तो हमारे डी से ये नहीं होगा। इसको क्लोज करते हैं, फिर एफ इलेवन दबाते हैं, एफ वन दबाते हैं, अब देखते हैं क्या दिक्कत है भैया। तो एक काम करो, सबसे अच्छा ना भाई, इधर एक और बोर्ड आया है, इसको पहले देख लेते हैं। हाँ अभी मैं आपको बता देता हूँ, सेटिंग्स में जाना, कंट्रोल्स में जाना, कस्टमाइज में जाना, इसको है ना, इसको इधर से अगर ऐसी प्रॉब्लम्स आपको आती है बटन साइज छोटा कर देना और सेव कर देना, और इधर जाना और एक बार देख लेना इसके ऊपर कहीं डी तो नहीं है गलती से भी। और बस अभी देखते हैं, अभी नहीं होना चाहिए ये दिक्कत। एफ इलेवन एफ वन अभी नहीं हो रही है, चलो गाइस सही है। तो हमारा ये सोल्यूशन भी सॉल्व हो गया। गेट इन, गाड़ी चल रही है। यस गाइस, गाड़ी भी हमने फिक्स कर ली है फिर से यार, रेड जोन। तो गाइस मेजर जितने भी keymapping इशू आ रहे थे मैंने आपको बता दिए हैं, और अगर इसके बाद भी आपको कुछ दिक्कत होती है तो मैंने जिस तरीके से बताया है उसी सेम तरीके का यूज करके ना आप इसको सॉल्व कर सकते हो। ओके सेम आपको पहले एफ वन दबाना है, आ, पहले आपको एफ इलेवन दबाना है, फिर एफ वन दबाना है, अनलॉक हो जाएगा, इसको खोलना है और एडवांस एडिटर को खोलना है। उसके बाद जिस की से आपको जो करवाना है अपने हिसाब से थोड़ा इधर उधर करके कर लेना सही। ओके गाड़ी। भाई, अब बॉट से नहीं मरना है। फाइव फाइव से होता है, बैंडेज लगता है। तो चलो गाइस, देख सकते हो कि ऐसा ही नहीं है, बंदे भी मार सकते हैं। आपको दिखे गया होगा कि इस तरीके का सेटिंग हमने कर लिया है कि बंदे भी मार सकते हैं। बंदे मार लिए अभी ये यार, देखो पिक वगैरह भी हो गया। बस हीलिंग होनी चाहिए इनके ऊपर। अच्छा जी से किया था ना हमने, चलो सही है। थोड़ी सी इश्यूज आएंगी आपको, ये थोड़ा आप मैनेज कर लेना। तो आप फोर से नेट यूज़ कर सकते हो, ओके। देखो फोर से सिलेक्ट करके आप पिक करके फेंक भी सकते हो। ये एक और भाई साहब आ गए हैं। जेड काम कर रहा है, यस जेड काम कर रहा है, क्राउच काम कर रहा है, रिलोड काम कर रहा है, जी से ये काम कर रहा है, एफ से पिकअप भी काम करेगा हमारा। ये देखो अभी एफ, इसको उठाए स्कारल को, हाँ तो जंप भी काम कर रहा है, एंड then गाड़ी भी चल रही है अपनी गाइस। तो चलो गाइस, आप लोगों ने देखा कि किस तरीके से आप BlueStacks में BGMI को फाइनली इंस्टॉल करके खेल सकते हो और चलाने लायक keymapping भी सेट कर सकते हो। तो गाइस, और एक बात मैं आप लोगों से बता देना चाहता हूँ कि अभी फ़िलहाल के लिए फ़िलहाल के लिए कुछ टाइम तक BGMI में कुछ एरर्स आ रही है, जिसके वजह से ये देखो ये download का ऑप्शन नहीं आ रहा है, ये मोबाइल में भी नहीं आ रहा है। तो फिलहाल के लिए कुछ टाइम तक ये एरर है, ये जब मोबाइल में फिक्स हो जाएगा तब इधर BlueStacks पे भी फिक्स हो जाएगा, ओके। तो गाइस, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो क्या करना है, एक लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना है ताकि सारे बंदों को पता चले कि फाइनली आप Emulator पर खेल सकते हो BGMI को। और अगर ऐसी interesting video, latest update, tips, tricks, fixes, PC games को वॉकथ्रूज, मोबाइल गेम्स को वॉकथ्रूज और बकचोदी वाली लाइव स्ट्रीम आपको आगे भी देखते रहना है तो क्या करना है, हमारे चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब करना है। तो चलो गाइस, इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, love you guys.